How are you all? This is Rupinder. आज हम बात कर रहे हैं बहुत ही कॉमन फ्रूट जो कि सर्दियों में इजीली अवेलेबल है, मेलन की। जो ये खरबूजा होता है ना, इसके बहुत सारे गुण हैं। आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगी आपको इसको गर्मियों में ज़रूर ही क्यों खाना चाहिए, इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं और आप इसे कब ले सकते हैं। सबसे पहले तो आपको ये देखना पड़ेगा कि ये जो मस्क मेलन या मेलन हम बोलते हैं, ये जो है ना, इसमें कैलोरीज बहुत कम होती है, ये फाइबर में बहुत ज़्यादा रिच होता है और मिनरल एंड विटामिन्स इसमें बहुत ज़्यादा होते हैं। ये हमारे शरीर के लिए ना बहुत ही अच्छा फल है। क्यों? एक तो ये ना हमें ठंडक प्रदान करता है, मतलब जैसे गर्मियों में बहुत गर्मी है, we feel hot, हमारा कुछ खाने को मन नहीं करता, तो ये जो है ना आपको ठंडक देने वाला फल है। ये पचाने में थोड़ा सा हैवी होता है, तो इसको बहुत ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। कितनी क्वांटिटी खानी चाहिए वो भी मैं बताऊंगी। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो please do like and subscribe and share with your friends. सबसे पहला तो इसके क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ हैं, ये किस लिए काम आता है, इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं। सबसे पहला फ़ायदा, ये हमारे ना इंटेस्टाइन को अच्छे से क्लीन करने का काम करता है, क्योंकि it is rich in fibre. तो जो लोग को भी कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है या जिनको लगता है कि पेट अच्छे से साफ़ नहीं होता, ब्लोटिंग की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, तो उन लोगों के लिए खरबूजा बहुत ही अच्छा फल है, क्योंकि अगर आप इसे रेगुलर तौर पे लेंगे तो आपको ना ही तो ब्लोटिंग होगी, ना ही आपको कॉन्स्टिपेशन होगी और आपका स्टमक अच्छे से, जो आपका इंटेस्टाइन है वो बहुत अच्छे से साफ़ होगा। दूसरा, it is diuretic. आपने देखा होगा कई लोग को ना यूरिन से रिलेटेड बहुत प्रॉब्लम होती है कि बार बार यूरिनेशन होना या ड्यूरिंग यूरिनेशन उनको जलन होना या किडनी स्टोन की प्रॉब्लम। तो जो भी ऐसे यूरिन से रिलेटेड आपकी प्रॉब्लम्स है उसके लिए खरबूजा बहुत ही अच्छा है। ये लेने से आपको ये प्रॉब्लम्स में बहुत ज़्यादा आराम आएगा। थर्ड, ये हमको ना बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ बढ़ाने में काम करता है। कैसे? जब आप मेलन खाते हैं ना तो आपको मतलब you feel satisfied, आपको ताकत मिलती है, क्योंकि इसमें बहुत अच्छे विटामिन्स एंड मिनरल होते हैं, तो ये आपको एक तरीके से ना स्ट्रेंथ देता है। कई लोग गर्मियों में क्या करते हैं ना, खाना नहीं खाते, उन्हें भूख नहीं लगती, उनको जलन सी रहती है, गर्मी लगती है, तो उस केस में भी मेलन बहुत अच्छा है, क्योंकि ये खाएंगे आपको ठंडक फील होगी, आपको भूख लगेगी, आपको जो है ना मन करेगा कुछ खाने का, तो you can eat this. अगर आपको भूख नहीं लगती है उस केस में, आपको खाना खाने का मन नहीं करता है, तब भी आप ये खाएंगे तो बहुत अच्छा है। अनदर वेरी इंपॉर्टेंट, ये आपकी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा है। जैसे गर्मियों में हमारी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है ना, हमको इचीनेस होने लगती है, ड्राइनेस हो जाती है, रूखा रूखा सा स्किन हो जाता है, तो उसके लिए भी ये स्किन के लिए बहुत अच्छा है। ये स्किन को सॉफ्ट करता है, स्मूथ करने का काम करता है। It's very good for your overall skin. साथ ही साथ कई लोग जो होते हैं ना, उनको एसिडिटी की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। जैसे पित्त बनता है ना, लोग बोलते हैं पित्त उनको बनता है, या उनको अल्सर की प्रॉब्लम है, एसिडिटी के कारण अल्सर भी हो जाता है। उस केस में भी मेलन इज़ गुड, क्योंकि ये अगर आप लेंगे तो आपको जो बर्निंग सेंसेशन होती है, खाना खा के जलन होती है, या आपको खट्टे डकार आते हैं, तो ये आपको बहुत ही अच्छा फील करेगा। इसको खाने से आपको ना एसिडिटी होगी, ना जलन होगी, ना पित्त की प्रॉब्लम, जो पित्त की प्रॉब्लम से अल्सर होता है उसमें भी आपको आराम आ जाएगा। साथ ही साथ गर्ल्स को ना कई बार क्या होता है, ड्यूरिंग पीरियड्स उनको फ़्लो बहुत ज़्यादा होता है, तो अगर आप ये लेंगे तो इससे फ़्लो भी उनका रेगुलेट होगा। और अगर आपको कहीं पे भी जॉइंट पेन की प्रॉब्लम है, वात की दिक्कत है, उससे जॉइंट्स में पेन होने लगता है, तो खरबूजा खाने से जितने भी पेन है ड्यू टू वात वो ठीक हो जाते हैं। तो अगर आप आप जॉइंट पेन से सफ़र कर रहे हैं तो do eat melon. गर्मियों में आप अगर खरबूजा खाएंगे तो आपको जॉइंट पेन नहीं होगा, आपको एसिडिटी नहीं होगी, आपको भूख लगेगी खाने की, आपको डायूरेटिक की प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। अच्छा, इसको जो है ना आपको खाना कब, एक और बात आती है, आपको इसको या तो आप खाली पेट भी खा सकते हैं या इन बिटवीन टू मील्स भी खा सकते हैं, जैसे ब्रेकफास्ट और लंच के बीच में, या आफ्टर लंच भी ले सकते हैं। इसको कभी भी रात को नहीं खाना है, क्योंकि ये खाने में मतलब पचाने में हैवी होता है, तो रात को खाने से इसे प्रॉब्लम हो सकती है। आप इसे कोशिश कीजिए लंच टाइम तक आप ले सकते हैं या आफ्टर लंच ले सकते हैं, शाम के बाद मत लीजिए। और इम्पॉर्टेंट कितना लें, इसको बहुत ज़्यादा नहीं खाना है। कभी भी आप खाते हैं तो अगर आप एक कटोरी लेते हैं तो एक कटोरी भर के ले सकते हैं, कभी पूरा मेलन एक बार में मत खाइए, या दो से तीन स्लाइस एक बार में खा सकते हैं, क्योंकि ये ज़्यादा खाएंगे तो आपको हैवीनेस फील होगी, वो उससे आपको और अच्छा नहीं लगेगा। अच्छा, अब क्या है कि और कौन-कौन लोग नहीं खा सकते। कई बार क्या होता है, डायबिटीज पीपल सोचते हैं कि हम मेलन नहीं खा सकते, बट डायबिटिक पीपल भी खा सकते हैं। और कोशिश कीजिए अगर मेलन मीठा है तो खाएं। अगर कई बार मेलन का टेस्ट ना खट्टा होता है तो वो वाला मेलन नहीं खाना है, वो फ़ायदा नहीं देगा, आपको नुकसान देगा। अच्छा, कई बार मेलन फीका निकल जाता है तो उस केस में आप उसमें चीनी या मिश्री का पाउडर डाल के वो खा सकते हैं, मीठा करके आप उसे खाइए, कोई दिक्कत नहीं है। पर अगर आप डायबिटिक हैं, आपकी डायबिटीज़ बहुत ज़्यादा अप रहती है, तो उस पर मिश्री ना डालें। अगर आपको बीपी की प्रॉब्लम है, आप वो खा सकते हैं मेलन, क्योंकि ये खाने से बीपी भी आपका मैनेज होगा, आपके हार्ट के लिए बहुत अच्छा है, कोलेस्ट्रॉल को भी अच्छे से मैनेज करता है। तो अगर आप बीपी से, हार्ट से आपको कोई दिक्कत है तो आप मेलन खाएं, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। I hope you all like my videos. For more such video do like and subscribe. Thank you for watching.